नमस्कार दोस्तों, बहुत से योग विद्यार्थियों का प्रश्न था, सर किड, किडनी और लंग्स में क्या डिफरेंस है, दोनों ब्लड को प्यूरिफाई करते हैं क्या? नहीं। देखिए, किडनी जो होती है वो ब्लड को फिल्टर करती है। किडनी जो होती है, यानी हमारे शरीर में दो किडनी है, दोनों तरफ, एक लेफ्ट एक राइट साइड में, जिन्हें वृक्क भी कहते हैं, वो दोनों जो किडनियां हैं वो ब्लड को फिल्टर करती हैं। यानी जैसे एक छलनी जो होती है, आप छलनी में चाय छानते हैं, ऐसे आपने सुना होगा प्राचीन काल में पानी को छानने के लिए बजरी डालते थे एक कपड़े के ऊपर, या फिर उसके ऊपर कुछ कंकर डाल देते थे और फिर उनसे पानी छानते थे तो फिल्टर हो जाता था। तो ऐसे ही हमारी किडनी के अंदर भी आ, हमारी किडनी के अंदर नेफ्रॉन होते हैं। <clears throat> Nephron nephron यानी किडनी की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट भी है, है ना, रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई भी है। और नेफ्रॉन एक किडनी के अंदर लगभग 10 लाख के आसपास होते हैं। प्रत्येक किडनी में 10 लाख नेफ्रॉन होते हैं, जिनकी वजह से ब्लड है वो प्यूरिफाई हो पाता है, यानी मतलब फिल्टर हो पाता है। ठीक है, जैसे आप छलनी में से चून छानते हैं, छलनी में से चाय छानते हैं, तो वो फिल्टर हो रहा है। और जो प्यूरि लंग्स जो है वो ब्लड को प्यूरिफाई करते हैं, ब्लड को शुद्ध करते हैं। कैसे? ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके। जब आपका हार्ट होता है उसके द्वारा जब ब्लड फेफड़ों में आता है, दोनों जो लंग्स की संख्या भी दो है, तो लंग्स का जो एक पार्ट होता है, बिल्कुल एल्वोलाई जो होता है लंग्स के बिल्कुल अंतिम छोर पर वो पार्ट होता है, अंगूर के गुच्छे जैसे होते हैं एल्वोलाई, वहां ब्लड की क्रिया प्रतिक्रिया होती है, यानी वहां पर एक प्रोसेस के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड है वो एल्वोलाई ले लेते हैं और ऑक्सीजन दे देते हैं ब्लड को। ठीक है, तो ब्लड ऑक्सीजन युक्त हो जाता है उसके बाद, और जो कार्बन डाइऑक्साइड है यानी CO2 है वो जब हम श्वास छोड़ते हैं तो उसके साथ बाहर आ जाती है। तो ये मुख्य डिफरेंस है किडनी में और लंग्स में, यानी किडनी ब्लड को फिल्टर करती है और जो लंग्स हैं वो ब्लड को प्यूरिफाई करते हैं, शुद्ध करते हैं, ऑक्सीजन युक्त करते हैं। तो आज के लिए इतना ही, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।